हेलो बेटा जी let's see the question which of the following statement are correct हमें क्या बताना बेटा जी, कौन सी स्टेटमेंट हमारी correct है? The extent of hydrogen bonding is greater than primary secondary and tertiary amines क्या होता है बेटा जी? हमारा प्राइमरी अमीन क्या रहता है बेटा जी? जो ओनली एक कार्बन से अटैच हो। और सेकेंडरी अमीन क्या रहता है बेटा जी? जो हमारा दो कार्बन से अटैच हो। टर्सरी अमीन क्या रहता है बेटा जी हमारा? जो हमारा तीन कार्बन से अटैच हो। तो इस केस में क्या होता है बेटा जी, यहाँ पर दो हाइड्रोजन रहते हैं तो यहाँ पर बेटा जी हाइड्रोजन बॉन्डिंग भी मोर रहेगी क्योंकि मोर हाइड्रोजन अवेलेबल है। यहाँ पर बेटा जी लेस हाइड्रोजन बॉन्डिंग रहेगी क्योंकि लेस हाइड्रोजन अवेलेबल है। यहाँ पर बेटा जी हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होगी क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग अवेलेबल नहीं है। तो बेटा जी फ़र्स्ट स्टेटमेंट क्या हमारी ट्रू है। सेकंड बेटा जी the boiling points of isomeric amines are in primary secondary and tertiary then बेटा जी क्या होगा? बेटा जी मेरा प्राइमरी अमीन है तो इसमें बेटा जी मोर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। मोर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने की वजह से बेटा जी इसका क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है बेटा जी? इंक्रीज हो जाता है। एज कंपेयर टू बेटा जी सेकेंडरी एंड टर्सरी इस केस में बेटा जी हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है तो इसका बेटा जी इंक्रीज हो जाता है एज कंपेयर टू थर्ड तो बेटा जी हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से क्या होता है बेटा जी इनका बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है? इंक्रीज हो जाता है। ये स्टेटमेंट भी मेरी correct है बेटा जी। The boiling points of N H two N H N H three बेटा जी यहाँ पर क्या दे रखा? प्राइमरी अमीन दे रखा मेरा। यहाँ पर सेकेंडरी अमीन दे रखा है, यहाँ पर भी टर्सरी अमीन दे रखा तो बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या होता है बेटा जी? प्राइमरी सेकेंडरी एंड टर्सरी तो ये स्टेटमेंट भी मेरी बेटा जी correct है। द बॉइलिंग पॉइंट्स ऑफ़ यहाँ पर दे रखा बेटा जी मुझे, यहाँ पर प्राइमरी अमीन दे रखा है बेटा जी, यहाँ पर टर्सरी अमीन दे रखा है बेटा जी, यहाँ पर सेकेंडरी अमीन दे रखा है। तो ये तो रॉन्ग है बेटा जी, क्योंकि हमारा ऑर्डर क्या होता है? Primary secondary and tertiary boiling points का। तो बेटा जी हमारा correct आंसर क्या है बेटा जी? फ़र्स्ट सेकंड एंड थर्ड क्या है बेटा जी हमारा correct आंसर है। Thank you बेटा जी।